आज ये वीडियो Microsoft Access को लेकर के है और Access के अंदर एक function है जो length calculate करके देता है आपने Excel में देखा होगा यहाँ पर Excel 2007 वर्जन में इस्तेमाल कर रहा हूं तो आपने देखा होगा Excel के अंदर यह function है इन्हीं यह access के अंदर कैसे होगा जैसे मैं यहाँ पर एक country का नाम लिखता हू इंडिया जो कि हमारी country है और यहाँ पर अगर इंडिया की length calculate कर रही हूं तो केवल i n लिखते हैं और एंटर कर देंगे तो यह इंडिया बन जा रहा है लेकिन यहाँ पर अगर इसकी length calculate कर रही है तो हम length function का इस्तमाल करते हैं और यह हमें बताता है कि यह कितने characters हैं वैसे count कर सकते हैं एक दो तीन चार पांच पांच character का यह नाम है एंटर करेंगे 5 ही हमें देखने को मिलेगा तो यहाँ पर pipe आ जा रहा है लेकिन Microsoft Access में क्या कहानी है तो access का 2007 वर्जन यहाँ पर मैं इसके लिए और यहां से हमें जाना है blank database पर और जैसे blank database पर जाते हैं तो आपके को इसले कई सारे वीडियो में बता चुका हो ठीक है अब यहां से create पे click करना है तो len function यहाँ पर कैसे इस्तमाल होगा सवाल जै यह है कि len function को यहाँ पर कैसे इस्तमाल किया जाय है कि यहां पर जैसे Excel में हम कर रहे हैं, देख सकते हैं, यह Excel वाला है, तो वैसे ही यहां पर कैसे इस्तमाल होगा, तो आईए देखते हैं, यहां पर सबसे पहले क्या करना है आपको, इसको close कर देना है, तो यहां से इसको close कर देता हूँ, और यहां पर अब जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है SQL View क्या मिलता है SQL View मिलता है तो यहाँ पर SQL View में चले चलना है तो query design पर जाएंगे और जैसे इसको close करेंगे तो यहाँ पर SQL View मिलेगा बस यही पर आपको आ जाना है ठीक है अब करना क्या है कैसे करना है उसको समझे यहाँ पर आपको select लिखना है, इस तरीके से select लिख लिजेगा, select लिखने के बाद क्या करना है, जैसे यह आप select लिखते हैं, तो यहाँ पर length लगाईएगा function, और यहाँ पर bracket को कर लिजेगा open, और यहाँ पर जो भी आप लिखते हैं, वो string लिख दीजेगा, अब आपको यह पताने की जरुवत भी नहीं है, कि string singulated comma या devoted comma के अंदर लिखा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक string, we are learning, l-e-a-r-n-i-n-g, SQL, यह मैंने लिख दिया, और devoted comma को close कर दिया, bracket को भी close कर दिया है, देख तकते हैं, ठीक है, और अब अगर यहाँ से मैं term termination दे देता हूँ, termination यानि semicolon, यहाँ पर यह देख लिए, यह syntax आपको लिखना है, और अगर यह syntax लिख करके, यहाँ से आप run करवाते हैं, तो आप देखेंगे कि यह run हो जाएगा, और run होने के बाद, run होने के बाद जो है, यहाँ पर आपका answer आएगा, तो यहाँ पर length के बजाए, आपको क्या लिखना है, length लिखना है के वल, और length लिख करके, और आप इसको चला दीजिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह 19 character आपको दे रहा है, ठीक है, और यहाँ पर ऊपर एक expr 1000 आ रहा है, तो इसका क्या solution है, तो आप इस SQL पर चले चलते हैं, और इसको नाम दे देते हैं, as length, l-e-n-d-t-x, और यहाँ से terminate कर देते हैं, और terminate करने के बाद आप इसको चला देते हैं, तो आप चलाएंगे, तो दिखे, length के नाम से आ रहा है, ठीक है, और यह ध्यान यहाँ पर यह चार, पाँच, फिर यह स्पेस साथ, आठ, नो, दस, यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंदरह, तोलह, यह स्पेस सोलह हो गया, पर यह सत्रह, पर यह ए ठारह, और यह लास्ट अल जो है, उननीस हो जाएगा, और इसको नाम क्या दे दिया, आपने length दे दिया है, तो यही चीज यह दे रहा है, उननीस दे रहा है, यहाँ पर यही सेम चीज एक्सल में भी है, देखिए, यहाँ पर इंडिया में, अगर मैं एक गैप देता हूँ, तो यहाँ पर आंसर सिखता जाएगा, आपका, एंटर करते ही, देखिए, यहाँ पर एक बार सिर्फ गैप देना है आमें, और गैप देने के बाद दिखिए यह आंसर सिक्षा रहा है, तो यही सेम चीज माइक्रोसाफ एक्सेस में भी है, और यही सेम चीज किसमें है, माइक्रोसाफ एक्सेल में भी है, तो एक्सेल में और एक्सेस में, दोनों में मैंने आपको दिखाया, उमी